अस्सलाम वालेकुम प्यारे viewers, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको डिफरेंट vegetables जो है रमज़ान के लिए स्टोर करने का तरीका बताते हैं। तो जिसके लिए हमने ये पहले सबसे पहले लिया है लहसुन। तो ये तकरीबन हमने आधा किलो का लहसुन लिया है और जिसको हमने इस तरह से छील के यानी फुल ऐसे ही साफ़ कर लेना है। तो ये तकरीबन आधा किलो का लहसुन है। ये देखें, लहसुन जो है वो हमने सारा जो है उस तरह से साफ़ कर लिया है। हमने वो तकरीबन कुछ पीस जो है उसमें अदरक के भी डाले हैं। तो ये हमने लिया है ग्राइंडर, जिसमें हम जो है वो लहसुन डाल दिया। में थोड़ा सा हमने सिर्फ दो चम्मच पानी डाला था, तो क्योंकि उसके बगैर ये नहीं हो रहा था ग्राइंड। तो फिर ये देखो इस तरह से ये, यानी हमने बहुत ही इसका फ़ाइन पेस्ट भी नहीं बनाया, लेकिन हमने इस तरह से इसको पीस लिया है। अब हमने लिए हैं ये क्यूब्स वाले सांचे जो होते हैं फ्रिज freezer वाले। तो हमने इसमें क्या करना है कि हमने एक एक सांचे में इसको भर देना है और फिर हम इसको freez करेंगे। तो जब भी हम कोई चीज़ सालन वगैरह जब ये freez हो जाएंगे तो फिर हम वो क्यूब्स निकाल के हमने इनको फिर हमने उन क्यूब्स को ज़िप लॉक का जो लिफाफा होता है उसमें डाल देंगे। तो फिर जब भी हम कोई चीज़ सालन वगैरह बनाएंगे, कुछ भी हमें चाहिए होगा तो हम एक क्यूब निकाल के आराम से उसमें डाल देंगे। ये देखें हमने सारे जो है वो सांचे भर दिए हैं। तो ये बहुत आसानी होगी रमज़ान में, यानी आपको रोज़ाना जो है वो पेस्ट बनाने की नो ज़रूरत नहीं पड़ेगी रमज़ान में। अब दूसरी चीज़ जो हम आप स्टोर कर सकते हैं वो है ये प्याज के जो सब्ज़ पत्ते होते हैं। ये हम रमज़ान में जो है लोग मैक्रोनीज़ वगैरह, चाइनीज़ राइस जो लाइट फूड होता है, लोग ज़्यादा बनाते हैं। तो फिर ये आप उनमें भी यूज़ कर सकते हैं। अपने कोई आ, समोसे वगैरह बनाने हो, रोल बनाने हो तो आप उसमें भी इसको freez कर सकते हैं, क्योंकि कभी ऐसा होता है कि इसका सीज़न नहीं होता तो फिर ये मिलती नहीं है और हमें चाहिए होती है। तो फिर इस तरह हम देखो हमने ये पत्ते लिए हैं, हमने इनका जो बड़े प्याज वाला हिस्सा है वो अलग कर दिया है और हम इसको इस तरह से छोटा छोटा जो है वो काट रहे हैं, यानी जितना हम डालते हैं चीज़ों में, जितना जिस साइज़ में हमने इसको देखो इस तरह से काट लिया है। ये देखो ये हमने सारे प्याज जो हैं वो इस तरह से काट लिए हैं। अब क्या करना है, हमने अगला स्टेप किए, हमने ज़ैतून का तेल लिया है, यानी ऑलिव ऑयल लिया है। एक चम्मच ऑलिव ऑयल जो है आपने इसके ऊपर जो है वो छिड़क देना है और फिर इन सारे प्याज को मिक्स कर देना है इन, ताकि सब पे जो है वो लग जाए। इससे ये होगा कि ये जो है अपना कलर यानी जो सब्ज़ रंग है ये इसका चेंज नहीं होगा और ये आपस में स्टिक भी नहीं होगा। तो इस इसका कलर जो है वो बिल्कुल बरकरार रहेगा। इसके बाद आ, हमने बस इसको ज़िप लॉक की जो ये लिफाफे हैं इसमें इनको भर के इसको बिल्कुल सील कर देना है और फिर हमने इसको freezer में रख देना है। हमें फिर जब भी अब ज़रूरत होगी रमज़ान में तो हम इसको यूज़ करेंगे।
अब तीसरी जो चीज़ है वो होता है हरा धनिया। तो ये भी रमज़ान में जो है, एक तो इसकी यूज़ जो है रमज़ान में बहुत ज़्यादा होता है और दूसरा ये बहुत नायाब हो जाता है रमज़ान में, एक तो बिल्कुल मिलता भी नहीं है तो और जहाँ मिलता है काफ़ी महंगा भी मिलता है। तो इसको भी हम जो है स्टोर कर सकते हैं और बिल्कुल ये ऐसे ही ग्रीन रहेगा। तो क्या करना है हमने, देखो आज जहाँ अम्मी जो है ये बहुत सारा धनिया ले आई है, अभी सीज़न भी है, बहुत ग्रीन ग्रीन प्यारा प्यारा जो है वो मिल रहा है। तो इसको देखो इस तरह से छोटा छोटा जो है वो काट लेना है। ये देखें हमने सारा जो है इनको छोटा छोटा काट लिया है, जिस तरह हम सालन पे डालते हैं। तो ये हम अब सालन के लिए स्टोर कर रहे हैं, जो सालन वगैरह के ऊपर डालने के लिए या कोई समोसे वगैरह में डालने के लिए, पकौड़ों में डालने के लिए, चटनी बनाने के लिए हम अलग से तरीक़ेकार आपको बताएंगे। तो ये हमने सारा इनको छोटा छोटा काट लिया है। इसी तरह हमने एक चम्मच ऑलिव ऑयल लिया है, जिस तरह हमने वो प्याज पे डाला था, प्याज के जो सब्ज़ पत्ते हैं, इसी तरह हम इसके ऊपर भी इस तरह जो है एक चम्मच ऑलिव ऑयल डाल के इसको बिल्कुल मिक्स कर लेंगे, जिसकी वजह से जो हरा धनिया है वो बिल्कुल ऐसे ही हरा हरा फ्रेश रहेगा और इसका कलर जो है ये ब्लैक नहीं होगा यानी। तो फिर हमें जितनी भी ज़रूरत होगी हम उतने ही निकाल के हम यूज़ कर लेंगे। तो इस तरह देखो हम मिक्स कर रहे हैं, यानी मतलब अम्मी जो है उनको मिक्स कर रही हैं। और ये देखो ज़िप लॉक का जो लिफाफा है इस तरह का, तो ये इसमें हम अब डाल देते हैं और फिर हम इसको इस तरह से फ्रीज़ freezer में रख लेंगे और फिर जब भी हमें ज़रूरत होगी हम इसको निकाल के इस तरह से इस्तेमाल करेंगे। ये देखें तो ये जगह भी जो है वो कम पकड़ता है, क्योंकि सारे शापर आप एक के ऊपर एक ऐसे जो है freezer में रख लेते हैं, तो freezer में जगह जो है वो भी कम यूज़ होती है। यानी अब हमने चटनी बनाने के लिए जो आ, हरा धनिया और पुदीना है उसका जो पेस्ट बनाना है, तो इसके लिए हमने लिया है मिक्स ये हरा धनिया और पुदीना और साथ में हमने सब्ज़ मिर्ची ली है। तो अब हमने क्या करना है कि हमने इसको काट लिया है, ये हमने ग्राइंडर लिया है। तो अब हम ये हरा धनिया और पुदीना जो है मिक्स ये और साथ में जो है वो सब्ज़ मिर्चें ये इसमें डाल देंगे और फिर हम इसको ग्राइंड कर लेंगे, यानी पेस्ट बना लेंगे जिस तरह हम चटनी बनाने के लिए लेते हैं बनाते हैं। पेस्ट हमने बना लिया है। ये हमने फिर से लिया है freezer वाले सांचे, यानी क्यूब्स वाले। तो हमने इस तरह इसकी भी क्यूब्स बना लेने हैं, इसको फिल करके फिर हमने इसको freezer में रख देना है। तो फिर जब हम चटनी बनाएंगे तो एक क्यूब निकाल के हम बाउल में डाल देंगे दही में, जो इसमें वो घुल जाएगा और फिर वो चटनी जो है बिल्कुल फ्रेश ग्रीन चटनी जो है हमारी तैयार हो जाएगी। ये क्यूब्स हम निकाल के बाद में ज़िप लॉक वाले लिफाफे में डाल देंगे और फिर एक एक क्यूब निकालते जाएंगे। यानी हमने सांचे से फिर क्यूब्स निकाल लेने हैं और ज़िप लॉक वाले लिफाफे में डाल लेने हैं, भर के रख देने हैं। फिर वहीं से हमने एक एक निकाल के यूज़ करना।
नेक्स्ट जो वेजिटेबल जो है हम freez कर सकते हैं वो है टमाटर। ये टमाटर जो है वो भी बहुत ज़्यादा महंगे हो जाते हैं रमज़ान में, अभी से महंगे होते जा रहे हैं जैसे ही रोज़ा करीब आता जा रहा है। तो ये एक टाइम पे अभी थोड़ा सस्ते हो गए थे, लेकिन दिन ब दिन अब जो है रोज़ाना बीस तीस रुपए का इजाफ़ा इसमें होता रहा है पर के जी के हिसाब से। तो ये हमने टमाटर लिए हैं। तो ये देखो ये टमाटर जो है ये काफ़ी बड़े बड़े हैं, लंबे। तो हमने इनको चार जो हिस्सों में काट लेना है। जिस तरह का छोटा हो तो आप इसको सिर्फ दो पीस में, यानी बीच में आधा काट के इसको दो पीस में काट सकते हैं। लेकिन जिस तरह बड़ा हो, लंबा हो, तो ये देखो हमने इस तरह इसका जो सिरा है वो काट देना है। और फिर हम पहले इसको बीच में इस तरह से काट देंगे और फिर इस तरह से, यानी हमने इसको चार पीस में काट लिया है। सारे टमाटर जो है हमने इस तरह से इसको काट लेना है और फिर हमने जिप लॉक का जो लिफाफा ये ले लेना है और इसमें ये सारे टमाटर डाल देने हैं। इससे ये होगा कि जब भी आपने कोई सालन वगैरह बनाना होगा तो आपको पता चलेगा कि एक टमाटर की यानी चार पीस है, हमने दो टमाटर डालने हैं, सालन में तीन डालने हैं, चार डालने हैं। उसके हिसाब से आप उसके जो टमाटर है वो निकाल लेंगे और फिर इसका छिलका जो है वो भी बहुत आसानी से निकल जाता है। तो ये देखो इस तरह से हम इसको फील करके लिफाफे जो है वो freezer में रख देने हैं और सालन में फिर ये जल्दी गल जाते हैं। अब लिए हमने ये सब्ज़ मिर्चें, सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट भी बना के इसको भी freez कर सकते हैं। और सब्ज़ मिर्चों की भी बहुत किल्लत हो जाती है रमज़ान में। और छोटे छोटे शाबर बना के पचास पचास रुपए में, जिसमें पाँच छः सब्ज़ मिर्चें होती हैं। हालांकि यूज़ जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है रमज़ान में। तो हमने इस तरह इसको छोटा छोटा काट के और फिर हमने इस तरह देखो हमने सारी मिर्चें काट ली हैं और फिर हमने इसको अब लिफाफे में डाल के इसको freez कर लेना है। फिर जितना हम सालन में इस्तेमाल करेंगे हम उतना उसमें निकाल के डालते जाएंगे। तो ये सारी vegetables जो है हम freez कर सकते हैं जितनी हमने आपको तरीक़ेकार बताए हैं। तो आपका काम भी एक तो आसान हो जाएगा और एक ये है कि आप अभी से इसको freez करके यानी आपकी पैसे भी काफ़ी बच जाएंगे और पूरा रमज़ान इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखो हमने सारी चीज़ें जो हैं वो बंद कर ली हैं, पैक कर ली हैं। तो ये हमने टमाटर के पैक बनाए हैं, तकरीबन चार पाँच पैक बन गए हैं। ये है सालन बनाने के लिए या पकौड़े वगैरह के लिए हरा धनिया, और ये है सब्ज़ मिर्चें, सब्ज़ प्याज के जो पत्ते थे वो। तो उसका जो ये पूरा पैक बना हुआ है। और ये इसके नीचे इसमें ये सब जो हरा धनिया भी है और ये सब्ज़ पत्ते जो है इसके भी हैं। तो ये हमने सारे पैक्स बना लिए हैं। अब इन पैक्स को जो है हम freezer करके fridge में डाल देंगे। तो हमारा काम जो है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा रमज़ान में। और इंशाल्लाह कभी भी ज़रूरत पड़ेगी तो हमारे पास अवेलेबल होगा, अगर रमज़ान में जो है वो हमें ना मिले तो। और काफ़ी हद तक जो है वो बचत भी हो जाएगी।